जोहार, मैं AnandKumar और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, आपको लगता होगा कि मैं केवल भारतीय जनता पार्टी की बात करता हूं। कई लोग मेरे वीडियोस पर कमेंट भी करते हैं कि आप जेएमएम पर क्यों नहीं बोलते, हेमंत सरकार पर क्यों नहीं बोलते, आप जेएमएम के प्रवक्ता हैं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं, कहते हैं कि केवल आप भाजपा की आलोचना करते हैं। तरह तरह के सर्टिफिकेट कुछ दर्शक, कुछ श्रोता मुझे देते रहते हैं। कुछ महीने पहले तक जब मैं सरकार की आलोचना करता था तो कुछ लोग मुझे दिक्कू और बाहरी भी बोलते थे, जबकि सच्चाई ये है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के किसी ज़िला या प्रखंड लेवल के नेता तक से मेरी कोई जान पहचान नहीं है। विधायक, मंत्री या मुख्यमंत्री तो खैर बहुत दूर की बात है। कांग्रेस में मेरे कुछ पुराने दोस्त हैं, स्कूल कॉलेज के दिनों से भी हैं, लेकिन उनसे भी मेरी बातचीत बहुत कम होती है। जबकि बीजेपी में तो ढेरों लोग मेरे परिचित हैं, मंत्री भी रहे हैं, मुख्यमंत्री भी रहे हैं, मैं भी उनको जानता हूं, वो भी मुझे जानते हैं। कई नेता मुझसे बात भी करते हैं, दुख दर्द भी सुनाते हैं। मैं ज़्यादा बार भाजपा के पीड़ित दुखी लोगों का दर्द ही आपसे शेयर करता हूं, क्योंकि उनकी पार्टी में तो कोई सुनता नहीं है। तो आप मानेंगे नहीं, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर मेरे वीडियोस का कोई इंतज़ार करता है तो वो भाजपाई ही होते हैं। भाजपाई मेरे वीडियोस को देखते भी हैं, प्रतिक्रिया भी देते हैं। कांग्रेसियों की तरह बदला लेने के चक्कर में और झूठा एफआईआर कराने के चक्कर में नहीं पड़ते। और भाजपा तो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करती है, कैडर आधारित पार्टी होने का दावा करती है, खुद को विचारधारा वाली पार्टी बताती है, अनुशासित पार्टी कहती है। झारखंड में सबसे ज़्यादा समय सरकार में भाजपा ही रही है। उसके पास झारखंड के कुल सात मुख्यमंत्रियों में से पांच पूर्व मुख्यमंत्री हैं। तो जब ऐसी पार्टी में गड़बड़ियां दिखती हैं तो बोलना तो बनता है। जहां तक झारखंड मुक्ति मोर्चा और हेमंत सोरेन सरकार की बात है तो भाजपा का हर नेता उनके बारे में बोल रहा है, चाहे पाँच लाख नौकरियों का वादा हो, चाहे भ्रष्टाचार का मुद्दा हो, चाहे उत्पाद सिपाही की दौड़ में हो रही मौतें हों। भाजपा के प्रवक्ता से लेकर प्रदेश अध्यक्ष तक और प्रभारी तक लगातार इतने मुद्दे रोज उठाते हैं, हर मिनट इतने ट्वीट करते हैं कि हम लोगों के पास, हम जैसे पत्रकारों के पास नया कुछ करने का या उस पर कोई विश्लेषण आकलन करने का कोई स्कोप ही नहीं बचता है। और जो भाजपा नेता आरोप लगाते हैं उनको दोहराने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए आप लोगों में से कई लोगों को भले मैं जेएमएम का प्रवक्ता लगता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि बोला उसी पर जाता है जिससे आप सबसे ज़्यादा उम्मीद करते हैं, जिसकी सबसे ज़्यादा बात होती है। तो खैर, इतना बोलने का मतलब ये नहीं है कि मैं आज का वीडियो भाजपा पर बनाने जा रहा हूं। आज का वीडियो कांग्रेस पर है, और कांग्रेस पर भी नहीं है, कांग्रेस के एक नेता पर है।
नेताजी बड़े अनप्रिडिक्टेबल हैं। अनप्रिडिक्टेबल यानी जिनके बारे में पहले से कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता। नेताजी पार्ट टाइम राजनीति करते हैं और उस पार्ट टाइम में भी झारखंड के लिए पार्ट टाइम निकालते हैं। ज़्यादा टाइम दिल्ली में रहते हैं, वीकेंड्स पर झारखंड आते हैं। दिल्ली में राष्ट्रीय नेताओं के आगे पीछे टीटीएम किए रहते हैं। टीटीएम एक प्रचलित शब्द है, जो नहीं जानते उनके लिए बता देता हूं। ताबड़तोड़ तेल मालिश को टीटीएम कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। अब नेताजी को non-resident Jharkhandi कहें या नॉन रिलायबल झारखंडी कहें, एक ही बात है, क्योंकि नेताजी कहीं टिकते ही नहीं हैं। फिलहाल जमशेदपुर पूर्वी से विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए आतुर हैं, बेचैन हैं, छटपटा रहे हैं, लेकिन न तो यह शहर उनका अपना है, न वे शहर को अपना समझते हैं, न उनके पास मुद्दे अपने हैं। कोई चिट्ठी हाथ लग गई तो बिना पढ़े लहराने लगते हैं। पुलिस वाले हैं लेकिन दूसरे का एफआईआर लेकर जज बन जाते हैं, जजमेंट सुनाने लगते हैं। जितने चक्कर उनके पाँव में हैं उससे ज़्यादा अस्थिर, अनस्टेबल उनका चित्त है। He is a man of an unstable mind, ऐसा भी कह सकते हैं। कहीं टिक कर रहते ही नहीं। डॉक्टरी की पढ़ाई की लेकिन डॉक्टरी नहीं की। साहब बनने की इच्छा थी तो यूपीएससी के सिविल सर्विस एग्जाम में बैठ गए, परीक्षा निकाल ली, इंडियन पुलिस सर्विस में भर्ती हो गए, बिहार कैडर मिला, लेकिन वहां भी नहीं टिके। आईपीएस की नौकरी छोड़कर कॉरपोरेट में आ गए। टाटा की दो कंपनियों में नौकरी की, फिर अपोलो हॉस्पिटल ग्रुप, फिर मैक्स नीमन और अब जेएसएस मेडिकल रिसर्च में सेवाएं दे रहे हैं। एक बार एसपी रहते सत्ता की पावर का मजा ले चुके थे। नेताओं और मंत्रियों की हनक देखकर मन मसोसता था, कहीं न कहीं दिल कचोटता था। सो एक दिन सोचा कि पॉलिटिक्स में जाकर सांसद विधायक बन जाया जाए। जमशेदपुर में एसपी रहते उन्होंने अपनी हनक दिखाई थी तो लोगों के मन में याद बाकी थी। लोगों को लगता था कि नहीं, ये बंदा कुछ करेगा क्योंकि उसने करके दिखाया था। तो नेताजी ने पार्टी की तलाश शुरू की। ठिकाना मिला कमल फूल से खिसियाए बाबूलाल मरांडी की कंघी छाप पार्टी में। 2010 में किस्मत लह गई, लह गई मतलब चमक गई, दांव लग गया। लोकसभा का उपचुनाव जीतकर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन गए, सांसद बन गए। तो जहां दिल्ली में नौकरी कर रहे थे उसी दिल्ली में पार्लियामेंट में चले गए। लेकिन कहीं टिक कर रहने की आदत भी नहीं है, तो अगले चुनाव में कंघी छोड़कर पंजा लड़ाने पहुंच गए। लेकिन तब तक जमशेदपुर की जनता जान गई थी कि साहब को वीकेंड पॉलिटिक्स करनी है और पब्लिक से नहीं, उनको पावर से मतलब है। सो चुनावी अखाड़े में साहब को ऐसा पटका कि औंधे मुंह जा गिरे। चुनाव जीतने के लिए उन पर जंगल पार्टी से मदद लेने का आरोप भी लगा, कोई सीडी वायरल हुई, मुकदमा भी हुआ था, बाद में अदालत ने उनको बरी कर दिया।
सब कुछ हुआ लेकिन नैया पार नहीं लगी। कांग्रेस पार्टी ने उनको झारखंड का प्रदेश अध्यक्ष बनाया, लेकिन उनसे पद नहीं संभला। पूरे संगठन का कबाड़ा हो गया। एक दूसरे को लड़ाने में, एक दूसरे के खिलाफ राजनीति करने में जो समय बीता, तो फंसने की नौबत आ गई। उसके बाद राहुल गांधी को एक मीटर लंबी चिट्ठी लिखकर भाग गए। उसके बाद उन्होंने केजरीवाल की झाड़ू पकड़ ली, झाड़ू लेकर घूमने लगे, लेकिन टिकना तो फितरत में है नहीं। आम आदमी पार्टी के केजरीवाल भी समझ गए कि ये आदमी चोपा ज़्यादा देता है, काम कम करता है, इसमें दम नहीं है, तो झाड़ू लगाने के अलावा कोई काम नहीं दिया। नेताजी झाड़ू लगाते लगाते हाँफ गए। तो अब डॉक्टर साहब से नेताजी बने। साहब को लगा कि पॉलिटिकल करियर ऐसे तो ख़त्म हो जाएगा, तो फिर पंजा छाप की उनको याद आई। सोचे कि राहुल बाबा के सामने अंग्रेजी में you know I know झाड़ेंगे तो शायद बाबा पिघल जाएं। तो पूरा जोर लगाकर अंग्रेजी बोला, काम बन भी गया। कांग्रेस पार्टी ने बड़ी जिम्मेदारी दे दी। डॉक्टर साहब फिर दिल्ली में बिजी हो गए, लेकिन जमशेदपुर में टाटा की कृपा से एक ठिकाना है, तो वहाँ रहते हैं, आते हैं कभी-कभी। वैसे साहब के लिए रहने के ठिकानों की कमी नहीं है, क्योंकि उनके कदरदान बहुत हैं। 2019 के विधानसभा चुनाव में भी डॉक्टर साहब को बहुत मन था चुनाव लड़ने का, लेकिन हिम्मत नहीं जुटा पाए। रघुवर दास इज इनविंसिबल कहकर भाग निकले। फिर लोकसभा चुनाव में हाफते हाफते आए, बहुत कोशिश की कि सीट मिल जाए, टिकट मिल जाए, लेकिन जमशेदपुर की सीट झारखंड मुक्ति मोर्चा के खाते में चली गई। अब नेताजी फिर बिल से बाहर निकले हैं, उधार के फर्जी कागजों को लहरा लहराकर नौटंकी कर रहे हैं। जब जब चुनावी मौसम आता है, डॉक्टर साहब बरसाती बेंग की तरह टरटराने लगते हैं। लोकसभा का चुनाव हो, विधानसभा का हो, सब इनको ही चाहिए। तो अगर इस विधानसभा का टिकट नहीं मिला तो इसके बाद जो नगर निगम का चुनाव होने वाला है, कहीं उसका भी मेयर डिप्टी मेयर लड़ने न पहुंच जाएं। वैसे टिकट मिलेगा भी कि नहीं ये भी नहीं पता है अभी, लेकिन डॉक्टर साहब दूसरों पर बड़े आक्षेप करते हैं, लेकिन खुद भी दूध के धोए हुए नहीं हैं। कांग्रेस का अध्यक्ष रहते इतना खेला किए हैं कि उस पर अलग से 2-3 एपिसोड बन सकता है। कांग्रेसी ही बता रहे हैं, अभी बता नहीं रहा हूं इस वीडियो में, लेकिन कांग्रेसियों ने बहुत चीज़ें बताई हैं। अभी लोकसभा चुनाव के समय उड़ीसा के प्रभारी थे कांग्रेस के, वहां पार्टी के लोग कैसे कैसे आरोप इन पर लगा रहे हैं ये देख लीजिए वीडियो में।
ମୁଁ ଦଳ ବିରୋଧୀ କାର୍ଯ୍ୟ ଏହା କରିଛି, ଏ ଶହେ ସତଚାଳିଶ ଲୋକଙ୍କୁ ଟିକଟ ଦେଲେ, ପଇସା କାହାକୁ ଦେଲେ ନାହିଁ, ପାର୍ଟିରୁ ପଇସା ଆସିଲା, ସମସ୍ତଙ୍କର ଫଲ୍ସ ସିଗ୍ନେଚର କରିକି ପଇସା ଖାଇଛନ୍ତି। ମୁଁ ସେଥିପାଇଁ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟଙ୍କ ପାଇଁ, ମୁଁ କଂଗ୍ରେସ ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ମୁଁ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଝଗଡ଼ା କରିଛି, ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରିଛି, ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ପାଟିତୁଣ୍ଡ କରିକି କିଛି ଲୋକଙ୍କୁ ପଇସା ଦିଆ କରାଇଛି। ଯଦି ଶରତ ପଟ୍ଟନାୟକ, ଅଜୟ କୁମାର ଦି ଜ-, ଦି ଜଣ ଯାକ ଫଲ୍ସ ସିଗ୍ନେଚର କରିକି ପଇସା ଖାଇଛନ୍ତି, ଯଦି ସେଇଟା ପ୍ରକୃତରେ ଦଳ ବିରୋଧୀ କାମ, ମୁଁ ଆଉ ପାଞ୍ଚ ଥର କରିବି। ମୁଁ କଂଗ୍ରେସ ପ୍ରେମୀ, କଂଗ୍ରେସ ଦଳରେ ଅଛି। କଂଗ୍ରେସ କାହା ବାପ ସମ୍ପତ୍ତି ନୁହଁ, କଂଗ୍ରେସ ମୋ ସମ୍ପତ୍ତି, କଂଗ୍ରେସ ମୋର, କଂଗ୍ରେସ ହେଉଛି ଗାନ୍ଧୀ ଫ୍ୟାମିଲିର। ଇଏ କିଏ?
ଇଏ କିଛି କରିପାରିବେନି।
दोस्तों, देखा आपने, ये वीडियो ही सब कुछ कह रहा है। और यहाँ हमारे नेताजी जमशेदपुर में बैठकर रद्दी के टुकड़े लहरा रहे हैं। तो खैर, राजनीति में आरोप लगते रहते हैं, राजनेता भी आरोप लगाते रहते हैं, लेकिन एक बात पक्की है कि नेताजी कहीं टिकते नहीं हैं, रणछोड़ हैं, न ही जनसेवा से उनका कोई सरोकार है। जनसरोकार होता तो सेवा की शपथ लेकर जो वर्दी पहनी थी उसे बीच में छोड़कर न भाग गए होते। वैसे कांग्रेस में डॉक्टर साहब अकेले नहीं हैं, कलाकार तो बहुत हैं। एक और नेता हैं, नाम अभी नहीं लूंगा, उनका भी समय आएगा। नेताजी पूजा पाठ में बड़ी दिलचस्पी रखते हैं। घर और मंदिर में तो पूजा करते ही हैं, पूजा पाठ करने दूर दूर भी चले जाते हैं। समुद्र तट वाले धार्मिक स्थानों पर और देश की राजधानी तक में धार्मिक यात्रा के सिलसिले में उनको काफ़ी लोगों ने देखा है। वैसे लोग बताते हैं कि नेताजी के लिए ईश्वर तक पहुंचने के लिए पूजा पाठ ही एकमात्र जरिया नहीं है, उनके पास भक्ति करने के और भी साधन उपलब्ध हैं। तो ईश्वर नेताजी को इस भक्ति का प्रसाद जल्दी देगा, ऐसी उम्मीद है। खैर, वो कहानी फिर कभी सुनाई जाएगी। आज कांग्रेस की कहानी में इतना ही है। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो भी कीजिएगा, और अगर चैनल को कुछ सहयोग देना चाहते हैं तो ज्वाइन भी कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।